25 जनवरी को रिलीज होने वाली शाहरुख खान दीपिका स्टारर फिल्म पठान की बुकिंग 20 जनवरी से शुरू होने वाली है, लेकिन रिलीज से पहले इस फिल्म के कई रिकॉर्ड बनने की उम्मीद की जा रही है। पठान फिल्म के रिलीज के लिए मुंबई में बांद्रा स्थित सबसे बड़ा सिंगल स्क्रीन थिएटर गेटी अपने सालों पुरानी परंपरा तोड़ने जा रही है। गेटी में पठान का पहला शो सुबह नौ बजे शुरू होगा और ये अपने आप में रिकॉर्ड होगा। इससे पहले साल 1972 में गेटी में पहला शो लगा था। इसके अलावा भी कुछ ऐसे बड़े फैक्ट्स हैं जिससे पठान को हिंदी की सबसे अनूठी और बेमिसाल फिल्म साबित होती है। ऐसा समझा जा रहा है कि पठान से पहले किसी और फिल्म में ये विशेषताएं देखने को नहीं मिली थी। पठान के साथ सबसे पहली अनोखी बात इसके एंड को लेकर कही जा रही है। कहा जा रहा है कि यशराज फिल्म्स की ये स्पाई यूनिवर्स की कैटेगरी की फिल्म है जिसका एंड मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स की फिल्मों की तरह ही होगा, जिसमें दो क्रेडिट सीन दिए जाएंगे। ऐसा समझा जा रहा है कि भारत में ऐसा पहली बार होगा। उन दो क्रेडिट सीन्स में टाइगर थ्री और पठान टू की नई हीरोइन को लेकर जानकारी सामने आ सकती है। साथ ही पठान में किसी भी हिंदी फिल्मों में अब दिखाई गई एक्शन सीन से बिल्कुल हट कर एक्शन इस फिल्म में दिखाया जाएगा। पठान में दर्शकों का दिल धड़काने वाला एक्शन आईमैक्स फॉर्मेट में होगा। कहा जा रहा है भारत में अब तक आईमैक्स फॉर्मेट में फिल्म नहीं बनी है। इसका फुल फॉर्म इमेज मैक्सिमम होता है। हम सभी को एक बात पता है कि पहले से फिल्म सेल्यूलाइट पर बनती थी और आज भी बनती है, और आज के तकनीक के जमाने में डिजिटल फिल्में बनाई जा रही हैं तथा इसी के साथ कुछ फिल्में थ्री डी टेक्नोलॉजी में भी बनती है। जैसे कुछ फिल्में नीचे दी गई हैं जिनको डायरेक्ट आईमैक्स थ्री टेक्नोलॉजी में ही शूट किया गया है। सेल्यूलाइट फिल्में भी कई प्रकार की होती है, जैसे नॉर्मल में 35 mm और 70 mm तथा आईमैक्स 3D टेक्नोलॉजी में 35 mm और 70 mm, जो कि बहुत कम होती है। हमारे भारत में बहुत सारे ऐसे सिनेमा हॉल है जो केवल 35 mm को ही सपोर्ट कर पाते हैं। वही यदि बात की जाए 70 mm यानी IMAX 3D टेक्नोलॉजी की, तो ये 35 mm से दो गुना से लेकर 10 गुना तक बेहतर होती है। इसका मतलब ये हुआ कि इसकी पिक्चर क्वालिटी 35 mm की पिक्चर क्वालिटी से डबल रेजोल्यूशन की होती है। 70 mm की फिल्म के साइज की बात करें तो ये भी आयत के आकार की होती है, पर इसमें कंप्रेसर की कोई जरूरत नहीं होती। 70 mm की फिल्म में आपको 35 mm की फिल्म से ज्यादा अच्छी मूवी देखने का अनुभव मिलेगा। 70 mm IMAX 3D technology सबसे शानदार होती है और पठान इसी IMAX 3D technology से बन रही है दोस्तों।
आईमैक्स का हर फ्रेम 70 mm ऊँचा और 48.5 mm चौड़ा होता है। इसी के कारण इसको 15 टू 70 mm स्क्रीन का फिल्म फॉर्मेट भी कहा जाता है। इस टेक्निक पर जो फिल्म बनती है वो वर्ग के आकार की होती है, जिसका एक्सपेक्ट रेशियो 1.43 टू 1 का होता है। ये फिल्म इतने बड़े आकार की होती है कि इस फिल्म में 35 mm की 9 फिल्में एक साथ समा जाएंगी और 70 mm फिल्म 35 mm से 10 गुना बेहतर क्वालिटी की होती है। यशराज फिल्म्स के करता धरता पठान फिल्म में कुछ नया प्रयोग करने जा रहे हैं। यशराज की पहले की फिल्मों मसलन वॉर और टाइगर से भी इस फिल्म का कनेक्शन होगा। ये दर्शकों को एक अनोखा एहसास कराएगा। पठान यशराज के लिए स्पाय यूनिवर्स की शुरुआत कर रही है। हालांकि टेररिज्म थीम वाली तमाम हिंदी फिल्मों में ऐसे किरदार को विलन के तौर पर दिखाया गया है, जिससे कहीं ना कहीं किसी एक खास मजहब का बताया गया है, लेकिन पठान में आतंकवाद या आतंकवादी को किसी धर्म से जुड़ा हुआ नहीं बताया जाएगा। शायद ये फिल्म ये बताने की कोशिश करेगी कि आतंक का कोई मजहब ही नहीं होता, वो इंसानियत का ही दुश्मन होता है। यहाँ विलन को थोड़ा रोबोटिक पेश किया जाएगा, मतलब आतंक फैलाने वाला कोई देश या शहर से ताल्लुक ही नहीं रखेगा। ये एक ऐसा विलन होगा जिसकी कोई पहचान नहीं होगी, उसे नहीं पता है कि उसे क्या करना है, क्योंकि उसे बस ये पता है कि उसे बस तबाही चाहिए। वो तबाही कहाँ और किस देश में हो रही है उससे उसे कोई मतलब ही नहीं है। पांचवी बात भी इस फिल्म के लिए काफी अनोखी है। पठान पहली ऐसी फिल्म होगी जिसकी शूटिंग स्पेन के मलोरा आइलैंड पर हुई है। बेशरम रंग की शूटिंग स्पेन के कई लोकेशन में हुई है। गौरतलब है कि स्पेन फिल्म इंडस्ट्री की फेवरेट शूटिंग लोकेशन है। इससे पहले फिल्म जिंदगी ना मिलेगी दोबारा की शूटिंग भी स्पेन में ही हुई थी। बेशरम रंग के गाने की लिरिक्स की शुरुआत स्पेनिश लिरिक्स से ही होती है। फिल्म के ज्यादातर हिस्सों की शूटिंग स्पेन के मलोरा शहर में ही हुई है। ये स्पेन के बेलियरिक द्वीप समूह का सबसे बड़ा शहर है। ये एक प्रमुख शहर है और बंदरगाह है जो दक्षिण पश्चिम में स्थित है। ये शहर बीच के अलावा फुटबॉल और बास्केटबॉल जैसे गेम्स के लिए भी काफी ज्यादा जाना जाता है। साल 1950 के दशक के बाद से ही ये टूरिस्ट के बीच काफी पॉपुलर हो गया है। इससे पहले यहाँ किसी भी फिल्म की शूटिंग नहीं हुई थी। पठान में ये प्लेस पहली बार सिनेमा स्क्रीन पर दिखेगी। इस फिल्म के बाद इस आइलैंड पर रणबीर श्रद्धा कपूर की फिल्म की शूटिंग की जा रही है। शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण की आने वाली फिल्म पठान पिछले दिनों बेशरम रंग गाने को लेकर काफ़ी विवादों में रही। हालाँकि केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के प्रकाशन के बाद पठान के कई विवादित सीन को हटाने के लिए उनसे कहा गया है। तमाम विवादों के बाद फिल्म 25 जनवरी को रिलीज हो रही है। तो आप हमें बताइए कि आप पठान के लिए कितने एक्साइटेड हैं। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और फिल्मी दुनिया से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Bollygrad स्टूडियोज को।